अपने जोश, जुनून और हुनर से मंजिलों की तरफ कदम बढ़ाने वाले, अपनी कलम के दम पर हरियाणवी म्यूजिक इंडस्ट्री में पहचान बनाने वाले, कम समय में ही सभी के दिलों पर छा जाने वाले। बिंदर दनौदा का जन्म एक जुलाई उन्नीस सौ नब्बे के दिन हरियाणा के दनौदा गांव में हुआ था। इनके पिताजी जय भगवान एक किसान हैं और माताजी संतोष देवी एक गृहिणी। चार बहन भाइयों में बिंदर सबसे बड़े हैं। बड़ा बेटा होने के कारण बिंदर बचपन से ही खेतीबाड़ी में अपने पिताजी का हाथ बटाते रहे हैं। बिंदर की प्रारंभिक शिक्षा गांव के स्कूल से ही हुई। पढ़ाई में अच्छा होने के कारण परिवार वालों ने दसवीं पास करने के बाद ग्यारहवीं कक्षा के लिए इनका दाखिला सिरसा के एक स्कूल में करा दिया और इसी कारण से बिंदर को हॉस्टल में रहना पड़ा। इनका दिल हॉस्टल में नहीं लगा और ये अपने घर वापस जाना चाहते थे। वहां पर इनकी मुलाकात एक जान पहचान वाले रमेश चहल से हुई। रमेश चहल एक कवि थे। बिंदर ने अपनी समस्या उनको बताई तो रमेश जी ने बिंदर को कहा कि जो तुम्हारी समस्या है उन्हें लिख कर दो, तब तुम्हें हॉस्टल से निकलवा सकता हूँ। उस वक्त बिंदर ने पहली बार लिखने का कार्य शुरू किया और अपनी आप बीती कुछ कविताओं के माध्यम से घर वालों को सुनाई। बिंदर की इन कविताओं से रमेश चहल काफी प्रभावित हुए और बिंदर को आगे लिखने की प्रेरणा दी। इसके साथ साथ बिंदर ने अपनी आगे की पढ़ाई जारी रखी और गवर्नमेंट कॉलेज हिसार से बी एस सी की परीक्षा पास की। बी एस सी करने के बाद इन्होंने गांव में एक पहचान वाले स्कूल में एक अध्यापक के रूप में कार्य करना शुरू कर दिया। साथ साथ बिंदर अपनी कविताओं को भी वक्त देता रहता था। बिंदर अपनी कविताएं और गीत अपने साथी अध्यापकों को दिखाता और सुनाता रहता था, जिसके कारण बिंदर के गीतों से प्रभावित होकर साथी अध्यापकों ने उन्हें नैन खाप के आराध्य दादा रामेश्वर तीर्थ के लिए भजन लिखने के लिए कहा। बिंदर और इनके साथियों ने मिलकर दादा रामेश्वर के लिए एक भक्ति एल्बम निकाली, जिसमें से तीन गीत बिंदर द्वारा लिखे गए थे। दादा रामेश्वर तीर्थ की मान्यता नैन खाप के बावन गांवों में है और ये एल्बम तीर्थ पर आने वाले सभी श्रद्धालुओं ने पसंद की और इसकी कैसेट खूब बिकी। इस एल्बम से अन्य गांवों के साथ साथ खुद अपने गांव में भी बिंदर को एक अच्छे कवि के रूप में पहचान मिली।
अरर मैं घरा पड़ा रह गया जालिया गाम रम सर पे।
इस भक्ति एल्बम के हिट होने के बाद बिंदर ने इसी फील्ड में अपना करियर बनाने की सोची। दानोदा गांव के ही एक और बड़े कलाकार हैं कुलबीर दनोदा, जिन्हें केडी के नाम से जाना जाता है। केडी एक अच्छे राइटर और रैपर के रूप में अपना एक अलग मुकाम रखते हैं। जब बिंदर केडी से मिलने उनके घर पर गए तो खुद केडी की मां ने केडी के सामने बिंदर के भजनों की तारीफ की। साथ ही केडी ने भी इनके लिखे गीतों के लिए इनको आगे बढ़ने का हौसला दिया। केडी के बाद बिंदर की मुलाकात रामेहर महिला से भी हुई। उन्होंने भी बिंदर के लिखे गीतों और कविताओं को काफी पसंद किया और उन्हें आगे काम करने की सलाह दी। हरियाणा के दो मशहूर राइटरों से तारीफ और हौसला पाने के बाद बिंदर में एक नया जोश आया और इन्होंने और मेहनत के साथ काम करने का निर्णय लिया। जल्द ही इस सफर में इनका पहला पड़ाव आया जब इनका पहला गीत रिकॉर्ड हुआ। ये गीत था छोरा जाट का। छोरा जाट का के साथ ही इनका एक गीत और मार्केट में आया जो सामाजिक संदेश के साथ लिखा गया था, जिसका नाम था लाडो रानी। बिंदर के लिखे ये शुरुआती गाने कुछ खास नहीं चले, मगर इनसे बिंदर को एक पहचान मिलनी शुरू हो गई। इसी के चलते इन्हें एक और गीत लिखने का प्रस्ताव मिला। बिंदर ने गीत लिखा और सुरेश पुनिया ने गाया। ये गीत अच्छा चला और सभी को पसंद भी आया। गीत का नाम था तू हनी सिंह पे मरती।
तू हनी सिंह पे मरती छोरा लक्ष्मी चंद का कायल से।
इस गीत के बाद किसी प्रोग्राम में बिंदर की मुलाकात हरियाणा के मशहूर राइटर और सिंगर रामकेश जीवनपुर वाला से हुई। रामकेश ने इनके गीत की काफी तारीफ की और कहा कि इनके इस गीत के वो खुद फैन हैं। रामकेश के मुख से ऐसी तारीफ सुनकर बिंदर को बड़ा ही गर्व महसूस हुआ। इसके बाद binder danoda की लाइफ का वो गीत आया जिसने इन्हें रातों रात लाखों का चहेता बना दिया। एक शुरुआती गीत जिसकी तलाश बिंदर को काफी दिनों से थी। गीत का नाम है कि जिंदल के ब्याह राखी। इस गीत को राजू पंजाबी और सुशीला नागर ने गाया। We are brothers ने इसका म्यूजिक तैयार किया और इस गीत पर एक्ट किया अरुण आर्यन और अंजलि राघव ने। साथ ही इस गीत में बिंदर ने रैप भी किया। इस गीत ने युवाओं के दिलों में बिंदर के लिए एक अलग ही जगह बनाई। इस गीत के दौरान बिंदर की मुलाकात नीनू सिंधर से हुई और तभी से बिंदर और नीनू की एक मशहूर जोड़ी बन गई।
ओ मेरे सैंडल ल्या दो पिया जी रंग मैच करे।
जो साड़ी का।
वैसे तो हरियाणा में जीजा साली, भाभी देवर और प्रेमी प्रेमिका के काफी गीत चल रहे थे, मगर बिंदर ने एक अलग ट्रेंड बनाते हुए पति पत्नी के लिए एक गीत तैयार किया जिसका टाइटल था मेरे आलू बुखारे।
मेरे आलू बुखारे हो, मेरे शक्कर के पारे हो।
प्यार प्रेम के साथ साथ बिंदर के मन में हमेशा से ही सामाजिक रिश्तों के बारे में कुछ ना कुछ करने का प्रयास रहता था और इसी कड़ी में भाई बहन के अटूट संबंधों और एक बहन की मजबूरियों को दिखाते हुए बड़ा ही सुंदर गीत लिखा और उसमें एक्ट भी किया। इस गीत ने बिंदर के नाम के साथ साथ उनका मान सम्मान भी बढ़ाया। गीत था पहुंचियां का दर्द, जिसमें खुद बिंदर ने एक्ट भी किया और इनका साथ दिया एन ई बी यानी अनामिका बावा ने।
मैं रो मेरी रोवे पहुंची।
पहुंची के दर्द के साथ साथ बिंदर ने भगवान शिव की आराधना और कांवड़ियों के लिए एक गीत तैयार किया, जाट वर्सेस भोला। ये गाना अपने सीजन का सुपरहिट गाना रहा और लाखों शिव भक्तों द्वारा पसंद किया गया।
गोरा मार दिया तेरी डाडा ने और कुछ हरियाणा के जाटा ने।
इन गीतों के बाद बिंदर का नाम हरियाणा के स्थापित गीतकारों में आ गया और इनके काम में भी उन्नति हुई। इसी दौरान इन्हें एक ऐसा गीत मिला जिसे बिंदर अपनी जिंदगी का अब तक का सबसे बड़ा हिट सॉन्ग मानते हैं, और है भी, क्योंकि बिंदर द्वारा लिखे इस गीत में हरियाणा की सुपरस्टार मॉडल सपना चौधरी ने काम किया था। वीडियो ही नहीं, इस गीत का ऑडियो भी काफी बड़ा हिट साबित हुआ और आज तक लगभग हर शादी ब्याह समारोह में डीजे पर आपको ये गीत सुनने को मिल जाएगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सुपरहिट सॉन्ग लाड पिया के की।
आवे
लाड पिया के के बाद बिंदर ने कई और हिट गीत हरियाणा की जनता को दिए, जिनमें से अड़बाद, तीन सौ दो और अड़बादन छोरी मुख्य गीत रहे हैं। इनके साथ साथ binder danoda ने नीनू सिंधर के साथ मिलकर शिव भक्ति का एक और गीत लिखा। ये भक्ति गीत बड़े कमाल का था और कावड़ के सीजन में हर साल बजता है। ये गीत अमित ढुल और binder danoda ने गाया और साथ ही बिंदर ने प्रदीप बूरा और पूजा हुड्डा के साथ अभिनय भी किया। गीत का नाम था भोले चेला बना लेना।
भोले जी नाथ जी।
कमर्शियल गीतों के साथ साथ बिंदर सामाजिक सरोकार के लिए भी काम करते रहते हैं। समाज और पारिवारिक पृष्ठभूमि और सामाजिक बुराइयों के खिलाफ आवाज उठाते इनके गीत बीच बीच में आते रहते हैं। इसी श्रेणी में नशे जैसी बुराई पर प्रहार करता इनका एक बड़ा ही मार्मिक गीत आया, जिसमें खुद बिंदर ने अभिनय भी किया था। गीत लोगों द्वारा बड़ा ही सराहा गया। इस गीत का नाम था अर्थी बाबू की।
मांग मांग माफी बाबू हार लिया।
इस गीत के साथ साथ बिंदर ने कुछ और भी गीत किए हैं, जिनमें से हुशरा की सरकार, छोटा जमींदार काफी हिट गीत साबित हुए हैं। binder danoda ने हरियाणा की कई टॉप मॉडल्स के साथ काम किया है। इसी क्रम में सोनिका सिंह के साथ इनका एक गीत आया था, जिसमें सोनिका को एक खलनायिका के रूप में पेश किया गया था। इस गीत में बिंदर ने अभिनय किया था। गीत का नाम था खलनायक जाटनी।
सारे गांव में पड़ गया रुका आलिया सपन, सारे गांव में पड़ गया रुका।
स्टूडियो रिकॉर्डिंग और वीडियो सॉन्ग्स के साथ साथ बिंदर लाइव स्टेज शो भी करते रहते हैं और इसी क्रम में जगह जगह होने वाले समारोह में शिरकत करते हैं।
रबड़ का की माँ तू मेरी सहजा, तन्ने छेड़ू नहीं तो मर जाऊं।
अपने लिखे गीतों के लिए इन्हें दो बार बेस्ट लिरिसिस्ट का अवार्ड लाडवा गौशाला अवार्ड शो में मिले हैं। पहली बार लाड पिया के गीत के लिए और दूसरी बार पहुंची और अलबाद हो जागी गीत के लिए। इसके अलावा जिंदल सॉन्ग के लिए भी इन्हें अवार्ड मिल चुका है। खाली वक्त में बिंदर अपने खेतों में काम करते हैं और अपने परिवार का हाथ बटाते हैं। इनके परिवार में माँ, बाप, दादा, पत्नी के साथ साथ दो बच्चे भी हैं। इन्हें अपने परिवार के साथ रहना, समय गुजारना अच्छा लगता है। binder danoda और नीनू सिंधर एक जोड़ी के रूप में काम करते हैं। इसके अलावा अन्य साथी कलाकारों के साथ भी अच्छे संबंध हैं और सबसे प्यार प्रेम के साथ मिलते हैं। इनके मिलनसार स्वभाव के कारण सभी इन्हें अपने छोटे भाई के रूप में पसंद करते हैं। इसके अलावा नए कलाकारों के लिए बिंदर का कहना है कि जब भी इस फील्ड में आएं, पूरी तैयारी के साथ आएं। बदमाशी, नशों और अश्लील गानों से हटकर सामाजिक और सांस्कृतिक गीत बनाएं, जिससे हरियाणा और हरियाणवी का मान सम्मान बढ़े। और उम्मीद करता है कि binder danoda ऐसे ही मेहनत करके अपना, अपने गांव का और प्रदेश का मान सम्मान बढ़ाते रहें। जय हरियाणा, जय हरियाणवी।